हलो फैन्स मैं आपका दोस्ट और इस चैनल का होश नारायन मिश्रा वेलकम टू माइ चैनल नारायन मिश्रा राइज ओर हेट तो कैसे हैं आप सब लोग कि आप सब लोग अच्छे होंगे और अच्छे रहने बीच है आज हम जिस टॉपिकों पर डिस्कुशन करने वाले हैं डिस्कुशन करने से पहले मैं आपको एक छोड़ा सा वीडियो प्ले करके दिखाना जाता हूं आप वीडियो देखो और फिर उसके बाद हम बात करेंगे मैं आगे बात कंटीनू करूंगा आउट वेस्टिंग टाइम पहले वीडियो देखते है उसके बात डिस्कुश करते है इतना है कि जिसने भी जलाई है जो भी शुरंट है जिसको भी नौकरी चाहिए कम सकम ये मत करें कि किसी अंजान आत्मी गाड़ी चला कर जलता है किसी नहीं भी जलाई है वो आए है आप एक में सामने आप बोले कि ये इंसाफ है क्या इससे नौकरी मिलना है कि उनको देखते है अरो मोदी जी से दिखकत है ने तीज से दिखकत हो तो महाँ आ जाए है ना तो देखा अपने वीडियो अब आप ही मुझे बताईए क्या ये सही है मैंने अक्सर देखा है अपने इंडिया में बात कुछ भी हो पॉइंड कुछ भी हो लेकिन नुकसान हमारा होता है हम जैसे आम आदमी का कौन करता है नुकसान करने वाले भी हम ही है मुझे नहीं लगता है कि ये जो वीडियो में इस सक्स की जो गाड़ी जलाई गई है वो किसी स्टूडेंट ने जलाई है या फिर किसी आर्वी में भरती होने वाले जवान ने जलाई है मानता हूं कि जो गवर्मेंट ने जो चार साल का आर्मी में सर्विस का जो रूल्स पास किया है गलत है लेकिन उसका विरोध करने वाले जिस तरीके से विरोध कर रहे है वो सही है गवर्मेंट की प्रॉपर्टी को जलाना या फिर आम आदमी के प्रॉपर्टी को जलाना उनके गाड़ी को तोड़ फोड़ करना उनकी गाड़ियों को जलाना ये सही है आप बताईए मेरे इसार तो गलत है अब आप लोगों को जो भी लगता हो मेभी बहुत सारे लोग को सपोर्ट कर रहे होंगे इन ऐसे उत्पात मचाने वालों को बट मैं नहीं करूँगा उस सक्स की फिलिन को समझो उसके दर्द को समझो एक एक वर्ड में कितने दर्द थे उसके जो वीडियो मैंने भी दिखाया बात सही है एक इनसान जब गाड़ी लेता है न तो उसके पीछे इसो कितनी मसकत करने पड़ती है वो एक एक रुपया जोड़के पाई पाई रुपया बचा के कैसे कैसे करके वो गाड़ी लेता है क्यों लेता है ताकि वो उस गाड़ी के जरिए दो वक्त की रोटी कमा सके अपने परिवार को खिला पिला सके कुछ तो चार पैसे कमा के बचा सके यही उसका छोटा सा सपना है बट वो सपनों को भी हमने आग लगा दी उसकी गाड़ी जला के अरे कम से कम दूसरों के सपनों को पूरे नहीं कर सकते तो उनके सपनों पे आग मत लगाओ एक सिंपल सी दर्खवास है आप सभी लोगों से प्लीज जागरुख हो ये और ऐसे लोगों के खिलाफ खड़े हो ये क्या मिल गया उनको गाड़ी जला दिया तोड़ फोड़ कर दिया इतने दंगे कवसाद कर दिया क्या रूल्स वापस हो गए नहीं ना ज़रा थंड़े दिमाग से सोचके कोई भी काम कीजेगा मैं कोई ग्यान नहीं पेल रहा हूं यहां पे हना मुझे ग्यान पेलने का सोख है सॉरी मैं अपने वर्ड्स के लिए मैं माफी मांगूँगा माफी चाहता हूं बट उस सक्स के दर्द को देखके मैं थोड़ा भावुक हो गया हूं मैं उसके दुख के उपर बात कर सकता हूं उसके दुख को समझ सकता हूं बट फील नहीं कर सकता फील तो वही कर पा रहा होगा गाड़ी जला दिया आपने क्या पता हो उस ने गाड़ी लोन पे लिए हो उसका यपाय कुन भरेगा गाड़ी ड्राइव करके य४माय का पैसा निकालता होगा और अपने परिवार को चलाता होगा तब जाके वो किस्त भरता होगा जब उसकी गाड़ी ने रही तो किस्त कहां से भरेगा और आपको क्या लगता है कि बैंक लोन माफ कर देगी तो दूसरे की संपत्ति को नस्ट करने से पहले जलाने से पहले तोड़ फोड मचाने से पहले दस बार सोचो चीजों को बनाने में चाहे वो भरोसा हो बिजनस हो या व्यापार या घर बनाने में वक्त लगता है बिगाड़ने में नहीं आपको क्या लगता है वो गाड़ी एक दिन में खरीद लिया होगा उसके सपने कई महीनों से कई सालों से कर रहा होगा कहीं जाकर उसने पैसे बचा बचाकर पाई पाई सेविंग करकरके उसने गाड़ी ली थी बनाने में इतना वक्त लगा और आपको तोड़ने में नस्ट करने में कितना टाइम लगा विदीन ए सेकेंड आपको क्या हासिल हो गया मिल गई नौकरी दूसरे को नौकसान पहुचा के मिल गई आपको नौकरी अरे समझो यार चार साल का जो रूल्स पास किया गया है वो कुछ सोच समझ के पास किया गया होगा आप लोग ने भी जो देखा होगा आप गॉर्मेंट के किसी भी सेक्टर में चले जाईए चार वो बैंक हो चार वो सरकारी अस्वताल हो या स्कूल हो सरकारी या और भी कोई सरकारी संस्था तो आप खुद समझ सकते हो कि वहाँ पे काम कैसे होता है जब तक किसी इंसान को मैं पर्टिकुलर अपना एक्जामपल देता हूँ जब तक मुझे कोई गवर्मेंट जॉब नहीं मिलती तब तक मैं गवर्मेंट जॉब पाने के लिए अपना सारा एफर्ट लगा दूँगा बहुत प्रिपरेशन करूँगा हर जगे कोशिश करूँगा फॉर्म भरूँगा दोड करूँगा अपना फिजिक्स बराबर करूँगा सब करूँगा लेकिन आखिर कर मैंने जॉब पाली सरकारी नौकरी पाली उसके बाद क्या उसके बाद एक मेंटालिटी आ जाती है कि अब मेरे को गवर्मेंट जॉब मिल गई है अब मेरा मैं चाहे काम करूँ या ना करूँ ओफिस जाओ या ना जाओ मुझे पेमेंट मिलनी है कोई मेरे पूछने अला नहीं है कि तुमने क्या किया क्या नहीं किया कोई पूछने अला नहीं है 18 साल तक जो भी आर्मी की बात करो 18 साल तक सेलेक्शन होने के बाद 18 साल तक जॉब सेक्यूर हो जाता है फुन 18 साल में जो मेनती होंगे वो अपना और एज अल्वेस जो देश के लिए काम करते वो एज अल्वेस अपना एफ़र्ट लगाएंगे क्यूँ? उनको आगे रैंक में बढ़ना है प्रोमोशन लेना है अपना सर्विस एक्स्टेंड करना है मेरे जिसाब से जो चार साल का एगनी वीर का जो रूल्स पास हुआ है मुझे लगता है इसके लिए किया गया होगा जब किसी इंसान को नौकरी खोने का डर लगा रहता है तो अपना बेस्ट एफ़र्ट लगाता है हम प्राइवेट जॉब करते हैं तो हमसे पूछो हम डेली हमारे कोई जॉब का फिक्स नहीं है जब तक हमारा काम चलेगा तब तक हमारा जॉब है सो हमेशा हमें जॉब कोने का डर लगा रहता है इसके वाज़े से हम अपना बेस्ट एफ़र्ट देते हैं और मुझे लगता है गॉबर्मेंट भी कहीं न कहीं ये लूट्स लगा के उन सभी आर्मी ओफिसर को अपना बेस्ट एफ़र्ट लगाने के लिए बोल रही होगी ये जो नाम दिया है अगनिवीर साइद इसके लिए दियागा है बट अगर आपको विरोध करना है तो विरोध करने के और भी तरीके हैं सरकारी संपत्ति को नुपसान पहुँचा कर आम आदमी के संपत्ति को नुपसान पहुँचा कर आप कोई अच्छा काम नहीं कर रहे है और ये हमेशा होता है मैंने हमेशा देखा है चाहे बात कोई भी हो पॉइंट कोई भी हो तोड़ फोड़ पे ही आएगा अपना मुद्दा तो ये गलत है यार किसी के भी चीज को किसी के भी संपत्ति को तोड़ने से पहले यार सोचो उसके पीछे उसकी क्या हालत होगी अगर उसको आग लगा दी तो क्या हालत होगी उसकी मैं ज्यादा नहीं वक्त लूँगा आपका मैं इतना ही बोलूँगा don't spread hate just spread the love जीओ और जीने दो किसी को खुशियां बाट नहीं सकते तो कमसम उनको गम भी मत दो दूसरे के घरों को जला कर आप सांथी से रह लेंगे उसकी बद्दुआ कितनी लग रही होगी उसके परिवार की कितनी हाई लग रही होगी वो सुचिए तो तोड़ने से पहले दस बात सुचिए कि आप क्या नुक्सान कर रहे हैं गौर्मेंट कौवर्मेंट की संपत्ती को नुक्सान पहुचा कर हम अपना ही नुक्सान कर रहे हैं सरकारी बसो में हम ट्रेवल करते हैं सरकारी ट्रेनों में हम ट्रेवल करते हैं सरकारी अस्पतालों में हम जाते हैं बड़े लोग नहीं जाते हैं सरकारी स्कूलों में हमारे बच्चे पढ़ते हैं अगर इन सभी चीजों को नुक्सान पहुचाएंगे तो हम अपना ही नुक्सान कर रहे हैं चलिए बस आज के लिए यह मैं आप सभी लोग से रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज और शेयर लोगों को तक पहुचाएं ताकि कुछ तो पहल हो और लड़ी इतनी सारी नफरत फैलाई जा चुकी है उस तो प्यार बाटो बाकी सब आपकी मर्जी आप काफी समझदार हो हैं कुछ लोग जो हर एक पॉइंट को एक भारी भरकम जगड़े में बदल देते तबदील कर देते बट हम तो समझदार हैं हमें तो अपनी समझदारी दिखानी है कैसे डिसिजन लेना है कैसे नहीं सो अगर भगवान ने हमें इंसान बनाया है तो इंसान के नाते काम करें सबसे बुद्धिमान प्राणी इंसानी हैं बट हमारी हरकतें किसी जानवर से कम नहीं है कुछ काम इंसानियत के लिए इंसानियत के नाते कर लें बस आज के लिए इतना ही एक छोटी से रिक्वेस्ट है हाथ जोड़के विंति करूंगा प्लीज ऐसी कोई भी भरकत ना करें जिससे दूसरों को दुख पहुंचे जैसा कि इस इंसान को पहुंच लिए चलता हूं फिर मिलूंगा एक नए मुद्दे पे फिल दैन बाइबाई टेक क्या सी यू जै हिन जै भारत वंदे मातरम